राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सर्वपितृ अमावस्या की कथा और महत्व बताएंगे। दोस्तों, फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष में आने वाली अमावस्या को फाल्गुन अमावस्या और सर्वपितृ अमावस्या कहते हैं। यह अमावस्या सुख, संपत्ति और सौभाग्य की प्राप्ति के लिए विशेष फलदायी है। जीवन में सुख और शांति के लिए फाल्गुन अमावस्या का व्रत रखा जाता है। इसके साथ ही इस दिन पितरों की आत्मा की शांति के लिए तर्पण व श्राद्ध भी किया जाता है। यदि अमावस्या सोमवार, मंगल, गुरु या शनिवार के दिन हो तो यह सूर्य ग्रहण से भी अधिक फल देने वाली होती है। यह अमावस्या पितरों को मोक्ष प्रदान कराती है। इस दिन गंगा स्नान का भी विशेष महत्व बताया गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन संगम पर देवताओं का निवास होता है। फाल्गुनी अमावस्या पर दान पुण्य अवश्य ही करना चाहिए। फाल्गुन अमावस्या के दिन पितरों के निमित्त तर्पण किया जाए तो साल भर की अमावस्या के तर्पण का लाभ मिल जाता है। आज के दिन फाल्गुन अमावस्या की कथा सुनने मात्र से ही पितृदेव की असीम कृपा प्राप्त होती है। पितृदेव प्रसन्न होते हैं और सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति दिलाते हैं और अपने बच्चों को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। यह कथा इतनी चमत्कारी है कि श्रद्धापूर्वक इस कथा को सुनने मात्र से ही पितृदोष पितृ आशीर्वाद में बदल जाता है। सर्वपितृ अमावस्या की कथा इस प्रकार है। कथा के अनुसार श्रेष्ठ पितृ अग्निष्वात और बहिष्पत की मानसी कन्या अछोदा घोर तपस्या कर रही थीं। वह तपस्या में इतनी लीन थीं कि देवताओं के एक हजार वर्ष बीत गए। उनकी तपस्या के तेज से पितृलोक भी प्रकाशित होने लगा। प्रसन्न होकर सभी श्रेष्ठ पितृगण अछोदा को वरदान देने के लिए एकत्र हुए। उन्होंने अछोदा से कहा कि हे पुत्री, हम सभी तुम्हारी तपस्या से अति प्रसन्न हैं, इसलिए जो चाहो वह मांग लो। लेकिन अछोदा ने पितरों की तरफ ध्यान नहीं दिया। वह उनमें से एक अति तेजस्वी पितृ अमावसु को अपलक निहारती रही। पितरों के बार बार कहने पर उसने कहा, हे भगवान, क्या आप सचमुच मुझे वरदान देना चाहते हैं?
इस पर तेजस्वी पितृ अमावसु ने कहा, हे अछोदा, वरदान पर तुम्हारा अधिकार है, इसलिए निसंकोच कहो। अछोदा ने कहा, भगवान, यदि आप मुझे वरदान देना ही चाहते हैं तो मैं तत्क्षण आपके साथ का आनंद चाहती हूँ। अछोदा के इस तरह कहे जाने पर सभी पितृ क्रोधित हो गए। उन्होंने अछोदा को श्राप दिया कि वह पितृलोक से पतित होकर पृथ्वीलोक पर जाएगी। पितरों के इस तरह श्राप दिए जाने पर अछोदा पितरों के पैरों में गिरकर रोने लगी। इस पर पितरों को दया आ गई। उन्होंने कहा कि अछोदा, तुम पतित योनि में श्राप मिलने के कारण मत्स्य कन्या के रूप में जन्म लोगी। भगवान ब्रह्मा के वंशज महर्षि पाराशर तुम्हें पति के रूप में प्राप्त होंगे। तुम्हारे गर्भ से भगवान व्यास जन्म लेंगे। उसके उपरांत भी अन्य दिव्य वंशों में जन्म लेते हुए तुम शाप मुक्त होकर पुनः पितृलोक में वापस आ जाओगी। पितरों के इस तरह कहे जाने पर अछोदा शांत हुई। अपने तेज एवं सौंदर्य से अप्सराओं को भी लज्जित करने वाली अछोदा के प्रणय निवेदन को अस्वीकार किए जाने पर सभी पितरों ने अमावसु की प्रशंसा की और वरदान दिया कि हे अमावसु, आपने अपने मन को भटकने नहीं दिया, इसलिए आज से यह तिथि आपके नाम अमावसु के नाम से जानी जाएगी। ऐसा कोई भी प्राणी जो वर्ष में कभी भी श्राद्ध तर्पण नहीं करता है, अगर वह इस तिथि पर श्राद्ध करेगा तो उसे सभी तिथियों का पूर्ण फल प्राप्त होगा। तभी से इस तिथि का नाम अमावसु यानी कि अमावस्या हो गया और पितरों से वरदान मिलने के फलस्वरूप अमावस्या को सर्वपितृ श्राद्ध के लिए सर्वश्रेष्ठ पुण्य फलदायी माना गया। फाल्गुन अमावस्या का दिन काफी पवित्र होता है और इस तिथि पर श्राद्ध कर्म करने का बहुत अधिक महत्व होता है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन देवतागण संगम तट पर वास करते हैं, इसलिए इस दिन प्रयाग में स्नान करना शुभ माना जाता है। इस दिन किसी भी पवित्र नदी में स्नान करने से सभी तरह के पाप कट जाते हैं। इस दिन सुबह किसी पवित्र नदी में स्नान करें। अगर ऐसा संभव नहीं हो तो घर पर ही जल में गंगा जल डालकर स्नान करना चाहिए। दान पुण्य करना चाहिए। ऐसा करने से पितर खुश होते हैं। अगर आर्थिक समस्याएं चल रही हैं तो इस दिन भगवान शिव को खीर का भोग लगाएं। ऐसा करने से समस्याएं दूर हो जाएंगी।
इस दिन भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी के साथ साथ पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए माता पिता और बड़े बुजुर्गों का सम्मान करें, गरीबों की मदद करें, किसी का भी अपमान ना करें। इस दिन गुस्सा नहीं करना चाहिए। इस दिन मांस मदिरा का सेवन भी नहीं करना चाहिए। इस दिन व्रत भी रखा जाता है और व्रत में नमक का सेवन नहीं किया जाता। अगर पितृ दोष ज्यादा हो तो इस दिन लाल मीठी चीजों का दान अवश्य ही करें। मान्यता है कि मृत्यु के बाद आत्माएं पितृलोक पहुंचती हैं। यह आत्माओं का अस्थायी निवास होता है और जब तक उनके भाग्य का अंतिम फैसला नहीं होता उन्हें वहीं रहना पड़ता है। इस दौरान उन्हें बहुत पीड़ा सहनी पड़ती है, क्योंकि वे स्वयं कुछ भी ग्रहण करने में समर्थ नहीं होते। अमावस्या के दिन इन आत्माओं के वंशज, सगे संबंधी या कोई परिचित उनके लिए श्राद्ध, दान और तर्पण करके उन्हें आत्म शांति दिला सकते हैं। पितरों की शांति के लिए किए जाने वाले दान, तर्पण, श्राद्ध आदि के लिए यह दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। फाल्गुन अमावस्या के दिन तर्पण के लिए दक्षिण दिशा का उपयोग करना चाहिए। अगर किसी नदी के किनारे तर्पण करना चाहते हैं तो उस स्थान का चयन करना चाहिए जिसकी ढलान दक्षिण दिशा की ओर हो। तर्पण के समय आसन का भी विशेष महत्व माना गया है। कंबल या कुश का आसन उपयुक्त बताया गया है। तर्पण कुश की अंगूठी पहनकर करना चाहिए। तर्पण दोपहर के बाद करना चाहिए। फाल्गुन अमावस्या के दिन तर्पण के लिए सूर्योदय के समय उठकर स्नान कर लें। इसके बाद सूर्य को जल अर्पण करते हुए ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र बोलें। इसके बाद तर्पण के लिए आसन पर बैठ जाएं। फिर जहां बैठे हैं उस स्थान को साफ कर पितरों का तर्पण शुरू करें। पितरों के तर्पण में तिल का खास महत्व बताया गया है, इसलिए पितृ तर्पण में तिल मिला हुआ जल इस्तेमाल करना चाहिए। तर्पण पूरा होने के बाद किसी ब्राह्मण या जरूरतमंदों को भोजन अवश्य कराएं। भोजन के बाद अपनी क्षमता के मुताबिक उन्हें दक्षिणा दें। आज के दिन जल में काले तिल मिलाकर सूर्य देव को अर्घ्य दें। सूर्य देव को अर्घ्य देते समय ओम पितृभ्यो नमः मंत्र का जाप करें। इससे पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। अमावस्या शनि देव का भी दिन माना जाता है, इसलिए अमावस्या के दिन शनि देव का पूजन करना भी जरूरी है। अमावस्या के दिन शनि देव के मंदिर में जाएं। शनि देव का सरसों के तेल से अभिषेक करें और नीले रंग के पुष्प अर्पित करें।
काले तिल, काले साबुत उड़द, काजल और काला कपड़ा भी अर्पित करें। इससे शनि देव प्रसन्न होते हैं और शनि देव के सभी दोषों से राहत मिलती है। फाल्गुन अमावस्या पर पितरों को प्रसन्न करने के लिए, पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध तर्पण कर्म अवश्य करें और इस कथा को पूर्ण श्रद्धा के साथ सुनें। आज के दिन इस कथा को श्रद्धा पूर्वक सुनने मात्र से ही पितृदेव प्रसन्न होते हैं। पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, पितृदोष पितृ आशीर्वाद में बदल जाता है। और जिन पर पितृ प्रसन्न होते हैं उन्हें भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी के साथ साथ सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद भी प्राप्त हो जाता है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.